चिड़ावा पुलिस ने खेतड़ी रोड पावर हाउस के पास स्थित विनायक ज्वेलर्स की दुकान की दीवार में छेद कर चोरी की घटना का 24 घंटे में ही खुलासा कर दिया है। आरोपी संतोष कुमार निवासी अड़ुका को गिरफ्तार किया गया है। 45 वर्षीय आरोपी संतोष कुमार से विनायक ज्वेलर्स दुकान से चोरी किए गए सभी जेवरात को बरामद किया गया है। साथ ही आरोपी द्वारा दुकान दीवार तोड़ने में काम में लिए गए औजार को भी बरामद किया गया है। पुलिस ने बताया कि उच्च अधिकारियों के निर्देशन में थाना चिड़ावा पर विशेष टीम का गठन किया जाकर घटनास्थल का निरीक्षण किया गया। घटनास्थल के आसपास में लगे सीसीटीवी फुटेज चेक किए गए। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी हरियाणा दिल्ली भागने की फिराक में था, जिसे सूरजगढ़ मोड़ पर बस का इंतजार कर रहे थे, तभी इस आरोपी को गठित टीम ने गिरफ्तार कर लिया। आरोपी को न्यायालय में पेश किया जाकर पीसी रिमांड प्राप्त किया गया है। पुलिस ने बताया कि आरोपी संतोष कुमार से अन्य चोरियों के बारे में भी गहनता से पूछताछ की जा रही है। आरोपी से ज्वेलर्स की दुकान से चोरी किए गए चांदी के आभूषण, लोहे के कड़े, आर्टिफिशियल आभूषणों की 100 प्रतिशत बरामदगी की गई है। साथ ही दुकान की दीवार में छेद करने के लिए काम में लिए गए दो लोहे के गुल्ले और एक लोहे की हथौड़ी बरामद की गई है। इस गिरफ्तारी में कांस्टेबल अमित सिहाग का सहयोग रहा। टीम में थानाधिकारी Vinod Samaria, H C Om Prakash, H C Dharmveer, H C Balveer Singh, constable Shravan Kumar, constable Jagdeep आदि शामिल रहे।